अस्सलाम व्यूअर्स, Anazo kitchen में आपका मोस्ट वेलकम है। आज मैं मीठा पुलाव बनाने जा रही हूँ, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ 600 ग्राम बासमती चावल लिया है। अब यहाँ मैंने पानी चढ़ा दिया है और पानी में मैं food colour ऐड कर रही हूँ। 1tsp मैंने food colour ऐड किया और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और पानी में उबाल आने देंगे। जब पानी में उबाल आ जाएगा तब इसमें चावल ऐड कर देंगे। तो चलिए इसे कवर कर देते हैं। इसमें चा मैंने 6 से 7 लौंग ऐड कर दिया और इसे अब कवर कर दिया। अब इसे खोल कर देख लेते हैं। तो पानी में उबाल आ चुका है, ये देखिए। अब इसमें मैं चावल को ऐड कर दूंगी। बहुत ही आसान और सिंपल वे में मीठा पुलाव बन जाता है और इसमें कोई टाइमिंग नहीं लगती और बनाने में ये बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत जल्दी बनता है। तो इसमें मैंने चावल को ऐड कर दिया। को चेक कर लेंगे कि चावल हमारा कितना हुआ है। चावल 70% कुक होना चाहिए, क्योंकि इसे चीनी डालकर भी इसे थोड़ा पकाना है। तो चावल को चलिए अब मेरा हो, हमारा हो चुका है। अब इसे छान लेते हैं। चावल हमारा देखिए, ये देखिए, इस तरह से फिंगर दाबने पर चावल हमारे हो, ये हो रहे हैं। तो चावल हमारा 70% कुक हो चुका है। अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। बहुत ही अच्छा और जायकेदार होता है और सबको खाना ये पसंद होता है। में त्योहार में ये बनाना अच्छा लगता है। तो यहाँ मैंने चीनी लिया है, मैंने 500 ग्राम लिया है और ये चावल तो हो ही चुका है। यहाँ मैंने घी ली है एक कटोरी देसी घी और कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं। ये काजू हैं, ये बादाम है और बादाम को इस तरह से काट लेंगे। ये नारियल है और ये छुआरे हैं जिसको मैंने इस तरह से काट लिया है। ये छोटी इलायची है और उसे बीच से तोड़ लिया है ताकि इसका फ्लेवर पूरा अच्छी तरह से आ जाए। यहाँ मैंने kishmish ली है। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। देसी घी इसमें ऐड कर देंगे सबसे पहले और इसमें छोटी इलायची जो मैंने तोड़ कर रखी थी उसे मैंने ऐड कर दी।
इसे तड़कने देंगे। अब इसमें चावल को ऐड कर देंगे। सारे चावल मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और इसे अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जब नीचे से ऊपर की तरफ़ मैंने इसे चला लिया, अब इसमें जो चीनी थी वो उसे ऐड कर देंगे और इसे भी बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे चारों तरफ़ से। इस तरह से चीनी बिल्कुल मेल्ट हो जाएगी इसमें। ये देखिए मेल्ट हो रही है और आंच को बिल्कुल हाई फ्लेम पर रखेंगे चावल को। आँच अभी धीमा बिल्कुल नहीं करेंगे, तेज़ पर ही रहेगा ताकि ये जो चीनी है वो सारी ऑब्ज़र्व हो जाए चावल में। ये देखिए कितना चीनी ने इस तरह से इसमें क़िवाम हो चुका है, पानी ज़्यादा है। अब इसे सूखने देंगे इस तरह से चला चला कर। बहुत ही आसान है मीठा पुलाव बनाना, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। यहाँ देखिए आँच जो है अभी तक हमारा हाई फ्लेम पर है, ये हमने रखा है। अब ये ऑब्ज़र्व हो रहा है, इस तरह से इसे चला रहे हैं और ये बिल्कुल सूख रहा है। ना ही गीला होने का डर, ना ही चावल के टूटने का डर, बिल्कुल नहीं। बिंदास बनाएं और ये बहुत ही परफेक्ट उतरेगा। डर डर काम करने से हर चीज़ ख़राब हो जाती है। बिल्कुल बिंदास होकर काम करें। इसमें मैं ड्राई फ्रूट ऐड कर रही हूँ जो मैंने रखा है, पहले आपको मैंने दिखाया था ड्राई फ्रूट्स, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। बहुत ही यम्मी एंड टेस्टी मीठा पुलाव बनकर रेडी होने वाला है आज Anazo kitchen में, और उम्मीद है ये सबको पसंद आएगा। चलिए अब फ्लेम को करते हैं बिल्कुल धीमा। तो मैंने इसको देखिए सीम पर कर दिया। कब हमें हाई फ्लेम पर रखना है, कब हमें धीमा रखना है, इसका एस्टिमेशन होना बहुत ज़रूरी होता है। इसे कवर कर देते हैं। अब तक मैंने इसे कवर नहीं किया था, अब मैं कवर कर रही हूँ और पाँच मिनट के बाद फ़ौरन इसे खोल लेंगे। खोल कर फिर देख लेते हैं। पाँच मिनट हमारे हो चुके थे।
अब इसमें kishmish वगैरह जो मैंने रखी है वो भी ऐड कर देते हैं और थोड़ा काजू भी ऐड कर देते हैं। काजू बादाम छुआरे जो भी हैं सब इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें अब खोवा ऐड कर देते हैं। 250 ग्राम मैंने खोवा लिया है। इसे इस तरह से क्रश कर कर इसमें चारों तरफ डाल देंगे। तो बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी एंड यम्मी सा मीठा ज़रदा बनकर तैयार हो चुका है। तो इसे आप शादियों में, किसी त्यौहार में आप बिल्कुल इजीली बना सकती हैं और ये हर कोई बना सकता है। बिगनर्स भी इसे आराम से ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना। अब फ्लेम को कर देते हैं ऑफ, बिल्कुल रेडी। तो मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया और मेरा हमारा मीठा ज़रदा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। सर्व करने के लिए ये बिल्कुल रेडी है। अब इसमें ऊपर से मैं देसी घी थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ जाता है। तो इससे बहुत टेस्ट में इजाफा होता है देसी घी से। तो ये बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका। तो अब इसे डिश आउट कर लेंगे और इसे सर्व कर देंगे। कवर कर देते हैं और अब इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, नेक्स्ट वीडियो के साथ। कोई नई रेसिपी लेकर आती हूँ फिर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।